Hello friends, welcome to JANI TALKS. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कंप्यूटर के 30 के करीब प्रश्न। दोस्तों आज का जो लेवल है वो इजी रहने वाला है, क्योंकि कल की जो वीडियो हमने लाई थी दोस्तों उसमें कुछ एक स्टूडेंट मैसेज कर रहे थे कि जो लेवल है वो काफ़ी हार्ड है, इसलिए आज की वीडियो में जो लेवल है वो इजी रहने वाला है। तो दोस्तों ये जो हमारी कंप्यूटर की है 11वीं क्लास है, अगर इससे पहले की क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। पहला जो प्रश्न है, the operating system called Unix is typically used for. तो दोस्तों यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रारूपिक उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों इसका जो प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है वेब सर्वर में। तो इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, web server, option D is right. अगला जो प्रश्न है, computer language used on the internet is. Internet में जो प्रयुक्त होने वाली भाषा है वो है जावा। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, जावा। अगला जो प्रश्न है, in which language is most appropriate documentation possible. तो दोस्तों जो कोबोल लैंग्वेज है उसमें मोस्ट अप्रोप्रिएट डॉक्यूमेंटेशन पॉसिबल है, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, कोबोल। अगला प्रश्न है, लॉजिक गेट is. तो दोस्तों जो लॉजिक गेट है वो एक प्रकार का सर्किट है, ए टाइप ऑफ सर्किट। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, ए टाइप ऑफ सर्किट। अगला जो प्रश्न है, 1 किलोबाइट इज इक्विवेलेंट टू। तो दोस्तों जो 1 किलोबाइट है वो किसके समतुल्य है? तो ये है 1024 बाइट के। तो इसका ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, 1024 बाइट। अगला जो प्रश्न है, the largest unit of storage is. तो सबसे बड़ी जो स्टोरेज की इकाई है इन ऑप्शन में से, तो ऑप्शन बी जो है, सॉरी डी जो है वो सही हो जाएगा, टेराबाइट। अगला जो प्रश्न है, a process of searching bugs in software is. तो दोस्तों process of searching bugs in software is called debugging, option D जो है वो सही हो जाएगा, डीबगिंग। अगला प्रश्न है, Linux is an example of. तो दोस्तों जो लिनक्स है यह ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है एक प्रकार का, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। अगला जो प्रश्न है, यूनिक्स वाज डेवलप्ड इन। दोस्तों जो यूनिक्स था इसको कब डेवलप किया गया था? तो दोस्तों यूनिक्स जो है इसको डेवलप किया गया था 1969 में, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, 1969। आपने कमेंट करके बताना है इसको किसने डेवलप किया था। अगला प्रश्न है, basic language of Unix is. Unix की जो बेसिक लैंग्वेज है वो है आपकी असेंबली। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, असेंबली लैंग्वेज। अगला प्रश्न है, the word CAD is related to. दोस्तों जो वर्ड कैड है वो संबंधित है आपका डिज़ाइन से, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, डिज़ाइन। इसकी जो फुल फॉर्म है वो है कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन या फिर कंप्यूटर एडेड डिज़ाइनिंग। अगला जो प्रश्न है, Oracle is, Oracle आपको बताना है कैसा सॉफ्टवेयर है। तो दोस्तों ओरेकल जो है वो एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, डाटाबेस सॉफ्टवेयर। अगला प्रश्न है, which software is used in word processing. तो वर्ड प्रोसेसिंग में पेज मेकर, वर्ड स्टार और एम एस वर्ड ये तीनों यूज़ किए जाते हैं। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑल ऑफ these. अगला प्रश्न है, which software is used for creating resume. Resume बनाने के लिए कौन से सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है? तो दोस्तों रिज्यूम बनाने के लिए एम एस वर्ड और पेज मेकर दोनों का, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। अगला प्रश्न है, restarting a computer that is already on is refer to as. तो दोस्तों रिस्टार्टिंग ए कंप्यूटर जो ऑलरेडी ऑन होता है उसको दोबारा से रिस्टार्ट करने पर तो उसको कहा जाता है आपका वार्म बूटिंग। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, वार्म बूटिंग। अगला प्रश्न है, the process of preparing a floppy diskette for use is called. उसको कहा जाता है दोस्तों फॉर्मेटिंग। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, फॉर्मेटिंग। अगला प्रश्न है, स्टार्ट और restart of the computer means. तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, boot, start of restart of computer. अगला प्रश्न है, a compiler is use to translate a program written in. तो दोस्तों कंपाइलर यूज़ करता है हाई लेवल लैंग्वेज को, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, ए हाई लेवल लैंग्वेज। अगला प्रश्न है, computer programs are also known as. Computer program को दोस्तों अन्य जाना जाता है एप्लीकेशन के नाम से, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, computer program are also known as applications. अगला प्रश्न है, the operating system is the most common type of. तो दोस्तों जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर कहलाता है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर। अगला प्रश्न है, the human readable version of a program is called. तो दोस्तों ह्यूमन रीडेबल जो वर्जन होता है उसको आपका सोर्स कोड कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा और दूसरे जो होता है उसको ऑब्जेक्ट कोड कहा जाता है। अगला प्रश्न है, what disk is use to cold boot a PC. तो दोस्तों system disk is used for to cold boot a PC, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, system disk is use to cold boot a PC. अगला जो प्रश्न है, कंपाइलिंग क्रिएट्स ए एन। तो दोस्तों जो कंपाइलिंग है वो क्रिएट करता है एन एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम, तो इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, executable program. Next question, the process of writing out computer instruction is known as. तो कंप्यूटर निर्देशों को लिखने की जो प्रक्रिया है दोस्तों वो कहलाती है कोडिंग, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कोडिंग। अगला जो प्रश्न है, कंप्यूटर एक computer can not boot if it does not have the. तो दोस्तों एक कंप्यूटर को बूट नहीं किया जा सकता अगर उसके पास ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम। अगला प्रश्न है, vendor created program modification और कॉल्ड। दोस्तों इस प्रश्न में कन्फ्यूजन है, कहीं जगह इसका जो आंसर है वो पैचेस दिया हुआ है, कई जगह फिक्सेस, तो आप देख लेना इसका सही आंसर क्या होगा। मैंने गूगल पे भी सर्च करा तो कहीं पे फिक्सेस आ रहा है, कहीं पे पैचेस, तो आप कंफर्म कर लेना और कमेंट करके बता देना। अगला जो प्रश्न है, लैन इज़ यूज़फुल फॉर। तो दोस्तों लैन जो है वो यूज़ यूज़फुल है यानी कि उपयोगी है बिजनेसमैन के लिए, व्यवसायी हेतु, बिजनेस के लिए। तो ऑप्शन जो आपका सी है वो सही हो जाएगा, बिजनेसमैन। लोकल एरिया नेटवर्क। अगला जो प्रश्न है, the first computer network of the world is. तो दोस्तों जो फर्स्ट कंप्यूटर नेटवर्क है वो है आपका अर्पानेट, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आप कमेंट करके बताएं यह कब अस्तित्व में आया। अगला प्रश्न है, bank ATM facility is an example of. Bank की जो एटीएम सुविधा है दोस्तों वो बैंक का एग्जाम्पल है, वाइड एरिया नेटवर्क का ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, telephone broadcast is an example of. तो दोस्तों जो टेलीफोन ब्रॉडकास्ट है वो एक एग्जाम्पल है हाफ डुप्लेक्स ट्रांसमिशन का, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में थर्टी क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हुए हैं। आप कमेंट करके बताएं आपका स्कोर इसमें कितना रहा। अगर आपके पच्चीस प्रश्न सही हैं तो आपकी तैयारी सही है, क्योंकि ये काफ़ी बेसिक प्रश्न थे, इसमें पच्चीस अट्ठाईस प्रश्न आपके सही होने ही चाहिए थे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, God bless you all.